है कि मैं पार्टी में सबसे वरिष्ठ नेता हूं, लंबा अनुभव है राजनीति का और छह बार का विधायक हूं, सातवीं बार लड़ रहा हूं। तो कहीं ना कहीं ये तमाम तरह के बयान दिखाते हैं कि अपने आप में उनकी एक कह सकते हैं कि मन है उनका सीएम पद को लेकर सकता। लेकिन हुड्डा जिस तरीके से प्यार बरसा रहे हैं अनिल विज पर, जाहिर सी बात है कि वो निमंत्रण दे रहे हैं कि आइए, परिस्थितियां अगर आपके अनुकूल नहीं बनती है तो फिर आप कांग्रेस में शामिल हो जाइए, आपको सीएम पद ना सही लेकिन डिप्टी सीएम जरूर।
बारह साल में तो कचरे का भी नंबर आ जाता है, लेकिन हम तो उससे भी ज्यादा गए गुजरे नजर आते हैं। हरियाणा में अगर मुझे मुख्यमंत्री बनाया जाता है तो तकदीर और तस्वीर दोनों बदल जाएंगे। नमस्कार, मैं नाज़मीन खान और आप देख रहे हैं SPN9news। ये बयान भारतीय जनता पार्टी के दो दिग्गज नेताओं के हैं। ये बयान अब हरियाणा में एक बवाल मचा रहे हैं। हरियाणा में जहां विधानसभा चुनाव जैसे जैसे नजदीक आ रहा है, वैसे वैसे मुख्यमंत्री पद को लेकर दावेदारियों को लेकर संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। जहां पहले ही गृह मंत्री अमित शाह ने पंचकुला पहुंचकर ऐलान कर दिया था कि nayabsinghsaini के चेहरे पर हरियाणा का विधानसभा चुनाव लड़ा जाएगा, तो फिर उसके बावजूद क्यों सीएम दावेदारी को लेकर चेहरे सामने आ रहे हैं। जिन चेहरों का जिक्र हो रहा है, एक है केंद्रीय राज्य मंत्री और गुरुग्राम से सांसद राव इंद्रजीत सिंह, दूसरे हैं अंबाला कैंट से छह बार के विधायक अनिल विज, जो इस बार भी भारतीय जनता पार्टी के तहत अंबाला कैंट से प्रत्याशी बनाए गए हैं। लेकिन दोनों ही सीएम पद को लेकर अपनी अपनी तरफ से दावेदारियां पेश कर रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी के तहत साफ कर दिया जाता है कि जब nayabsinghsaini का चेहरा आगे कर दिया गया है तो किसी और चेहरे पर मंथन हो ही नहीं सकता है। तो क्या ऐसे में अब एक बड़ी बगावत शुरू होती हुई नजर आएगी? क्या अनिल विज और क्या राव इंद्रजीत सिंह अब बगावत करने पर उतारू हो जाएंगे? इससे जुड़े हुए कई तमाम सवाल यहाँ पर बनते हैं। मेरे साथ मेरे सहयोगी सिराज मौजूद हैं। सिराज, आपको क्या लगता है, हरियाणा चुनाव तो नजदीक आ रहा है, मात्र कुछ ही समय का यहाँ पर दिन बाकी हैं, और ऐसे में अगर हम देखें तो अनिल विज और राव इंद्रजीत अब सीएम पद को लेकर दावेदारियां ठोक रहे हैं। क्या भारतीय जनता पार्टी की मुश्किलें बढ़ने वाली हैं?
जी, जाहिर सी बात है, ये तमाम जो बयान है ये कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी के लिए एक संदेश भी है कि भविष्य में अगर उन्होंने इन चेहरों के ऊपर दांव नहीं खेला, इन चेहरों के ऊपर सोच विचार नहीं किया, तो परिस्थितियां जो है और भी ज्यादा बिगड़ सकती हैं। और जाहिर सी बात है, जिस तरीके से अनिल विज का बयान है कि मैं पार्टी में सबसे वरिष्ठ नेता हूं, लंबा अनुभव है राजनीति का और छह बार का विधायक हूं, सातवीं बार लड़ रहा हूं, तो कहीं ना कहीं ये तमाम तरह के बयान दिखाते हैं कि अपने आप में उनकी एक कह सकते हैं कि मन है उनका सीएम पद को लेकर के। और जाहिर सी बात है, उनको उम्मीद है कि भारतीय जनता पार्टी उन्हें आ, आगे करेगी। और देखिए, उन्होंने एक बात जरूर कही कि अगर मुझे मौका मिला तो मैं हरियाणा की तस्वीर बदल दूंगा। यानी खुले तौर पर वो कहीं ना कहीं जनता को भी संदेश देने का कोशिश कर रहे हैं कि आने वाले समय में अगर मेरे ऊपर भारतीय जनता पार्टी ने दांव नहीं खेला, मुझे मौका नहीं दिया, तो कहीं ना कहीं जनता के लिए वो कुछ भी कर सकते हैं और आने वाले समय में पार्टी से बगावत भी कर सकते हैं। जी।
देखिए सिराज, अनिल विज तो दो बयान देते हुए नजर आते हैं, आप कैसे समझेंगे कि अनिल विज बगावत करने वाले?
जी।
जहां एक तरफ सीएम पद को लेकर दावेदारी ठोकते हैं, कहते हैं उनके समर्थक चाहते हैं कि अब मुझे मुख्यमंत्री के चेहरे के रूप में आगे होना चाहिए, तो वहीं जब मनोहर लाल खट्टर अनिल विज के खिलाफ नजर आते हैं, प्रदेश अध्यक्ष मोहनलाल बड़ौली की बात करें वो इनकार कर देते हैं, तब अनिल विज कहते हैं कि मैंने अपनी बात रख दी, उसके बाद आला कमान का जो फैसला होगा वो सर्वमाननीय होगा।
जी।
क्या लगता है कि अनिल विज भारतीय जनता पार्टी को तेवर भी दिखा रहे हैं और साथ ही साथ अपने इस गुस्से को शांत करने की कोशिश कर रहे हैं ताकि भारतीय जनता पार्टी उन्हें अलग ना हटा सके?
हाँ जी देखिए, इसके कई मायने हो सकते हैं और जाहिर सी बात है कि बयानों के आधार पर राजनीति कभी होती ही नहीं है, क्योंकि देखा जाए तो गृह मंत्री अमित शाह खुले तौर पर बिहार में कहते हैं कि नीतीश बाबू लल्लन बाबू के लिए दरवाजे बंद है, लेकिन आज देखिए कि नीतीश कुमार भारतीय जनता पार्टी के साथ सरकार चला रहे हैं, केंद्र में भी और राज्य में भी। तो कहीं ना कहीं बयानों को आधार बना करके राजनीति नहीं साधी जा सकती और जाहिर सी बात है कि कुछ ऐसे संकेत जरूर मिल रहे हैं भारतीय जनता पार्टी के लिए जो है कहीं ना कहीं बुरी खबर जरूर हो सकती है, क्योंकि देखिए अनिल विज ऐसे समय पर सीएम पद का दावा ठोक रहे हैं जिस समय अब चुनाव नजदीक है और भारतीय जनता पार्टी पहले ही ऐलान कर चुकी है कि भाई nayabsinghsaini के नेतृत्व में चुनाव लड़ा जाएगा। देखिए मैं ये नहीं कह रहा हूं कि पार्टी में बगावत हो ही जाएगी, लेकिन इसके संकेत जरूर मिल रहे हैं और जाहिर सी बात है राव इंद्रजीत भी लगातार सीएम पद को लेकर के दावा ठोक रहे हैं। तो ये तमाम बड़े चेहरे हैं जो आने वाले समय में कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी के लिए चुनौतियां बनकर जरूर आगे आएंगे। और क्योंकि देखा जाए तो ये बड़े चेहरे हैं और nayabsinghsaini से भी ज्यादा वरिष्ठ नेता हैं, कह सकते हैं कि अनिल विज, तो इसीलिए मुझे लगता है कि ये परिस्थितियां उत्पन्न हो सकती है भविष्य में। और आपने तमाम देश की राजनीति में देखा होगा कि जिस तरीके से झारखंड में अगर हम बात करें तो चंपई सोरेन को मुख्यमंत्री बनाया जाता है और फिर जैसे इस्तीफा देते हैं वो भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो जाते हैं। महाराष्ट्र की, महाराष्ट्र की बात करें तो एकनाथ शिंदे जो है उद्धव ठाकरे से बगावत करके सीएम बने हुए हैं आज। तो ये तमाम परिस्थितियां हैं जो इस बात के संकेत दे रही है कि कहीं ना कहीं भविष्य में आने वाले समय में भारतीय जनता पार्टी की चिंताएं बढ़ सकती हैं, क्योंकि देखिए ऐसे समय पर जब चुनाव नजदीक हो, जब तमाम तरह की तैयारियां करनी होती है, पार्टी के लिए काम करना होता है, पार्टी के लिए चुनाव प्रचार करना होता है, कार्यकर्ताओं को जोड़ के रखना होता है, उस समय पे आप अगर सीएम चेहरे को लेकर के दावा ठोक रहे हैं तो आखिर इसे क्या समझा जाए और पार्टी के लिए कहीं ना कहीं आप चिंता का विषय जरूर बन रहे हैं।
देखिए यहाँ पर एक और सवाल लेती हूँ सिराज कि आ, ये दावा किया जा रहा था कि चलिए नाराजगी दूर कर ली जाएगी, नाराजगी दूर कर ली जाएगी इस आधार पर कि राव इंद्रजीत को केंद्रीय राज्य मंत्री बना दिया, अनिल विज को दोबारा अंबाला कैंट विधानसभा सीट सौंप दी गई, लेकिन लोकसभा चुनाव हम नहीं भूल सकते हैं। जब अंबाला में लोकसभा का चुनाव हुआ तो यही अनिल विज हैं जो प्रचार प्रसार से दूरियां बनाते हुए नजर आए हैं, यही अनिल विज हैं शायराना अंदाज में भारतीय जनता पार्टी को चेता रहे थे।
अब anil vij और राव इंद्रजीत पर कांग्रेस पार्टी की तरफ से भूपेंद्र सिंह हुड्डा का बयान सामने आया है। बयान ये देते हुए नजर आते हैं कि ज्यादतियां हुई हैं anil vij के साथ, भारतीय जनता पार्टी अपमान करती है anil vij का और हमने हमेशा से anil vij के साथ कहीं ना कहीं सद्भावना रखी है। ये दर्शाता है कि क्या भूपेंद्र सिंह हुड्डा का anil vij के समर्थन में आना क्या anil vij को साधने की कोशिश है? क्या कांग्रेस पार्टी की तरफ से सीएम पद को लेकर ऑफर दिया जा सकता है विधानसभा चुनाव के बाद, क्या लगता है?
जी देखिए, राजनीति में कुछ भी स्पष्ट तरीके से नहीं कहा जा सकता, लेकिन हुड्डा जिस तरीके से प्यार बरसा रहे हैं anil vij पर, जाहिर सी बात है कि वो निमंत्रण दे रहे हैं कि आइए, परिस्थितियां अगर आपके अनुकूल नहीं बनती है तो फिर आप कांग्रेस में शामिल हो जाइए, आपको सीएम पद ना सही लेकिन डिप्टी सीएम जरूर बनाया जा सकता है। क्योंकि देखिए हुड्डा खुद जो है उनका प्रभाव है कांग्रेस में और जाहिर सी बात है एक बड़े दिग्गज नेता है और कोई भी नहीं चाहेगा कि वो खुद को दरकिनार करके किसी और को आगे किया जाए। तो मुझे लगता है डिप्टी सीएम पद जो है जरूर उन्हें मिल सकता है। और जिस तरीके से तमाम तरह के बयान हुड्डा की तरफ से दिए जा रहे हैं, जाहिर सी बात है कि वो एक तरीके से संदेश है anil vij के लिए कि आइए, परिस्थितियां आपके अनुकूल नहीं है, विधायक भी लाइए और सरकार बनाइए। ये सेम परिस्थितियां महाराष्ट्र में भारतीय जनता पार्टी ने की थी शिवसेना के साथ, शरद पवार के साथ, जो एनसीपी है उसके साथ। वहीं देखा जाए तो मध्य प्रदेश में जिस तरीके से कांग्रेस के साथ भारतीय जनता पार्टी ने किया, जब ज्योतिरादित्य सिंधिया तमाम विधायकों के साथ जो है बीजेपी के बीजेपी का साथ दे देते हैं, तो कहीं ना कहीं इसी तरीके का खेल इस वक्त हरियाणा में देखने को मिल सकता है।
देखिए बिल्कुल यहाँ पर anil vij की बात करें, राव इंद्रजीत की बात करें तो राव इंद्रजीत पर तो भारतीय जनता पार्टी के कई नेता ये भी आरोप लगाते हैं कि सिर्फ राव इंद्रजीत अब अपने परिवार को राजनीति में लाकर कहीं ना कहीं एक परिवारवाद की राजनीति को चरम पर पहुंचाना चाहते हैं। इसी आधार पर राव इंद्रजीत की डर की वजह से भारतीय जनता पार्टी से अलग होने का भी विचार बना रहे हैं। anil vij को लेकर अजय चौटाला का बयान सामने आता है, जहां पर कहा जाता है कि वही मुख्यमंत्री बनेगा जिनके पास 46 विधायकों का समर्थन हो। इस आधार पर अब देखना होगा कि क्या भारतीय जनता पार्टी से क्या ये दो दिग्गज चेहरे, उम्र दराज चेहरे क्या बगावत करते हुए नजर आ सकते हैं? क्या भूपेंद्र सिंह हुड्डा का नरमी दिखाना क्या एक बड़े ऑफर को संकेत देना है? क्या लगता है आपको इस पूरे मुद्दे को लेकर? कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। देखते रहें SPN9news। धन्यवाद।